हेलो एवरीवन, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके चैनल Kusum Family vlog में। तो एक वीडियो का मैंने एंड किया है, अभी अपलोडिंग वगैरह पे डाला है, दूसरा वीडियो शुरू कर लेती हूँ यहीं से ही। और आज है चौबीस तारीख और दिन है आज बुधवार है शायद, <laughs> क्योंकि दिन का गड़बड़ हो जा रहा है। काम सारा डिटेल सुबह मतलब सुबह का जो झाड़ू पोछे का सब खत्म हो गया है, नाश्ता वगैरह हो गया है। और कल पच्चीस तारीख रहेगी तो कल रहेगा हमारा व्रत, उसका आंवला एकादशी का व्रत है। कल बहुत जगह नहीं रखते हैं शायद, लेकिन हमारे यहाँ पे रखते हैं, बहुत जगह रखते भी हैं और हम लोग भी रखते हैं। हमारे यहाँ पे व्रत में क्या क्या होता है वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। ऐसे तो ज़्यादा खास इसमें मुझे हमारे यहाँ पे नहीं होता आंवला एकादशी में, आंवला को पूजते हैं, लेकिन हमारे यहाँ आसपास कोई आंवला आंवले का पेड़ नहीं है तो इसलिए उसको तो पूजा नहीं जाएगा। घर में ही जो नॉर्मली पूजा होती है वही करेंगे। और जो सिंगाड़े का आटा होता है ना, सिंगाड़ा जो होता है उसके आटे की मींग, मतलब हमारे यहाँ मींग बोलते हैं, उसका हलवा बनता है हमारे यहाँ ज़रूर। और ये जो मींग एकादशी है हमारे यहाँ पे होली की, ये कोथली भी चलती है, मतलब बेटियों के जो जाती है ना होली के जो कोथली बोलते हैं, हमारे यहाँ इसी एकादशी पे ही जाती है वो कोथली। मींग ग्यास बोलते हैं हमारे यहाँ पे कि मींग ग्यास है मेरी मायके में। और ससुराल में तो ज़्यादा व्रत रखते नहीं है इसका। एकादशी का मतलब मेरी सास नहीं रखती थी, लेकिन मैं रखती थी। वो बोलती थी कोई बात नहीं, तुम्हारी इच्छा है तो रखो, मगर वो नहीं रखती थी इसका कि हमारे इधर साइड में ज़्यादा नहीं इसको मानते हैं, पूजते हैं, मगर हमारे मेरी मायके की तरफ बहुत ज़्यादा इसका पूजा है, महत्व है। तो और बार तो मम्मी मेरी कोथली भेजती थी और एकादशी के लिए मींग भी, मतलब यहाँ पे क्या है मार्केट में जो आटा मिलता है मैं उसको कभी नहीं लेती हूँ सिंगाड़े का, क्योंकि वो उतना अच्छा नहीं आता है। हमारे यहाँ पे क्या है, माय मायके से जैसे मम्मी भेज देती थी साबुत लेकर के ना गांव में, तो इमाम दस्ता जो होता है उसमें कूट के और चक्की में पीस के, लेकिन इस बार नहीं आई है घर से, क्योंकि <laughs> दोनों भाइयों को कोई से को टाइम ही नहीं मिल पाया है कोथली का, और ऊपर से अब मैं खुद ही होली पे घर जाऊंगी। तो मैंने कि कोई बात नहीं, परेशान ना हो, पापा जी को आना था, मैं कि मैं अपनी कोथली उधर ही ले लूँगी, किस लिए बार बार आना, क्योंकि दो चार दो एक दिन में हम लोगों को ही वापस गाँव जाना है। मगर इस बार सिंगाड़े की मींग नहीं बन पाएगी और पहली बार ऐसा हो पाए हो जाएगा। मैं मम्मी को हंस रही थी, मैं सिंगाड़े की मींग नहीं बन पाएगी। चलिए देखते हैं, कुछ जुगाड़ करेंगे और आपको आगे दिखाऊंगी मैं कल वीडियो में। कल जाएगा यही मेरा वीडियो, कुछ हो सकता है ये मेरा क्या रहेगा, लेकिन हाँ एक चीज़ ज़रूर रहेगी, होली को रिलेटिव लेके आपके साथ में एक रेसिपी मैं ज़रूर शेयर करूँगी, तो वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा और एंड तक वीडियो को देखना, क्योंकि काफ़ी कुछ सोचा है लाने के लिए। और रही बात व्रत की, तो वो या तो इसमें ही जाएगा या नेक्स्ट वीडियो में जाएगा, वो आपको इसी पता चल ही जाएगा, लेकिन काफ़ी अच्छा वीडियो रहेगा। तो चलिए मिलती हूँ आपको तो देखिए, यहाँ पे मैं बना रही हूँ इमली की चटनी जो सौंठ बोलते हैं उसको। यहाँ इमली को मैंने 250 ग्राम लिया है, उसको मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रखा हुआ था। उसके बाद में चलनी में इस तरीके से इसको अच्छे से मैश करके और इसका जो पल्प है उसे कढ़ाई में निकाल लूँगी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस तरीके से ही हम इसे निकालेंगे, क्योंकि अगर डायरेक्ट करेंगे तो फिर इसमें जो मतलब छिलके वगैरह वे जाएँगे। यहाँ मेरी आफी मतलब ऐसे कोई दस मिनट से पक गई थी, उसके बाद में मैंने इसमें गुड़ डाला है। गुड़ थोड़ा मोटा मोटा ही डाल दिया है, क्योंकि कढ़ाई गैस पर है तो आराम से पिघल जाएगा, कोई नहीं। और इसको थोड़ा सा पकाना भी ज़रूरी है, नहीं तो इसमें इमली की महक जो कच्चेपन की आती है। गुड़ डालने के बाद में मैंने इसमें डाला था चीनी एक कटोरी, क्योंकि मैं दोनों चीज़ डालती हूँ। और यहाँ पे मैंने कुछ खरबूजे के बीज और किशमिश डाली है। आप चाहो तो कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। नमक डाला है, लाल मिर्ची और कलर वाली जो मिर्ची है वो ज़रूर डालें, उससे एकदम हलवाई के जैसी टेस्ट की चटनी बनती है। और थोड़ा इसमें गरम मसाला डाला है और उसके बाद में सौंठ पाउडर, क्योंकि इसे सौंठ भी बोलते हैं, और इसमें सौंठ पाउडर, जिंजर पाउडर ना डाले तो ये मतलब इसका टेस्ट अच्छा नहीं होता। यहाँ देखिए मेरी बन के हो गई है तैयार। अगर आप लोगों को भी पसंद आई हो तो ज़रूर बनाना इसको, इमली की चटनी को, एकदम इजी रेसिपी है। और यहाँ देखिए गन्नू की मस्ती हो रही थी, स्पीकर चल रहा है गाना, जो इसको मैंने कट कर दिया है। गीता बना रही है कढ़ी और गन्नू को लग रहा था बुआ बार बार मेरी वीडियो बनाओ, मेरी वीडियो बनाओ। मैंने कि चलो तेरी भी बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने घी गरम किया था, उसको ही मैंने मतलब छाने के डब्बे में भर रही हूँ। और किचन में कुछ काम सामान है जो मैंने मार्केट से ईसू पे मंगाया है, उसको भी लगा के सेट करूँगी। अभी देख रहे होंगे आप, स्लैब पे ही रखा हुआ है। इमली की चटनी के लिए एक और मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आपको स्टैंड है, मतलब जल्दी में बनानी है, तो अमचूर पाउडर ले लीजिए एक पैकेट, उसको घोल करके और सेम जैसे मैंने बनाई है उसी तरीके से उसमें सारी चीज़ें डाल करके बना लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि इमली की ही बनाएं, कई बार हम भिगोनी भूल जाते हैं, तो आप अमचूर पाउडर की भी बना सकते हो। तो देखिए यहाँ पे जो सामान ला रही थी मैं इसको अलमारी में रख दूंगी। और आपको मैं बताऊं, डेली का ये अलमारी और ये एरिया है ना जो माइक्रोवेव के ऊपर का डेली सेट होता है, चाहे मैं करूं चाहे गीता करें, लेकिन गन्नू पिंकू क्या चेयर पर चढ़ के यहाँ पे इनके कुछ कुछ खाने पीने की चीज़ें रहेंगी, सारा एकदम से फैला देते हैं। तो डेली का हमारा काम रहता है इनको समेटने का। तो बस मैं यहीं पे कुछ ऐसे पैकेट थे जिनको स्टेपलर करके रखना था, क्योंकि डब्बे में ये रहता है ना कि भरूंगी बाद में, बस बाद हो जाता है। और यहाँ पे बोनवीटा वगैरह ये सब मंगाया है क्योंकि घर जाना है तो पैकेट वगैरह का अलग से ही मैंने मंगा लिया है बच्चों के लिए। और यहाँ पे कपड़े वगैरह मेरे सूख गए थे तो उनको भी मैं तय लगा के रख दूंगी। देखिए सब पूछ रहे थे कि दीदी आपकी कोथली नहीं आई होली की, तो मैंने होली की कोथली मेरी क्यों नहीं आई है मायके से, क्या वजह है, तो ये सब मैंने आपको बाद में वीडियो में डिटेल में बताया है, तो वीडियो ज़रूर देखना। सभी यूट्यूबर अपनी होली की कोथली दिखा रहे हैं, तो सबने यही पूछा था, दो तीन कमेंट थे कि दीदी आप दिखाओ आपकी होली की कोथली पे आपके मायके से क्या आया है, तो मेरे मायके से कुछ भी नहीं आया है, क्या वजह है क्यों नहीं आया ये मैंने आपको बताया है।
कपड़े तय लगाने के बाद में ये देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको किचन गार्डन का भाभी का। तो यहाँ पे एलोवेरा लगाया हुआ है अच्छा खासा मुझे ज़रूरत होती है तब वहीं से ले लेती हूँ। टमाटर के पेड़ लगाए हैं जिस पे टमाटर लग रहे हैं, लेकिन भाभी ने एक टोकरी भर के टमाटर एक दिन पहले ही तोड़ लिए थे, पालक भी लगा हुआ है। और इसमें और भी मतलब टमाटर के पेड़ हैं, लेकिन बाकी के जितने भी भाभी ने पेड़ लगाए हुए थे, बैंगन वगैरह के सब इस टाइम पर उखाड़ दिए हैं, क्योंकि उन्हें नए बैंगन मतलब सॉरी नए पेड़ लगाने हैं। यहाँ देखिए हरी मिर्ची का पेड़ है ये, इस पर खूब ढेर सारी मिर्चियाँ लग रही हैं और यहाँ टमाटर कुछ लग रहे थे वो रख लिए हैं, कुछ भाभी ने उखाड़ दिए हैं यहाँ पे, जिन पे नहीं लग रहे थे इस टाइम पे, क्योंकि होता है ना कहीं कहीं सीज़न है जिसका कि भाई ये सीज़न अब ख़त्म हो गया, अब आगे और दूसरे वाले पेड़, ये जो मतलब पत्ते ना आप देख रहे हो, ये है सलाद वाले पत्ते। तो आप लोग भी बताना किस किस ने खाए, ये पुदीना लगाया हुआ है भाभी ने। और यहाँ देख रहे हैं सारे गमलों में मिट्टी भर के भाभी ने तैयार की है। अब इसमें लगाएँगे भिंडी के बीज, लौकी के बीज, तोरई के बीज, इसमें मिट्टी में और गोबर की खाद मिक्स करके इस तरीके से कट्टों में भर के रख दिए हैं तैयार करके, जिसमें अब बीज इनको डालने रह जाएँगे। क्योंकि हर साल कट्टे चेंज करती हैं भाभी, नए कट्टे चेंज किए हैं इन्होंने इस बार भी। और इसमें दोबारा से पालक डाला हुआ है, पहला पालक फाड़ के फेंक दिया है और इसमें भी अभी पालक यहाँ लगा हुआ है भाभी का, और उसमें दोबारा अच्छा से पालक और आ जाएगा। एक ये मिर्ची का पेड़ है, इस पर भी बहुत ढेर सारी मिर्चियाँ लग रही हैं। हरी मिर्ची देखो एक ही गमले में कितनी सारी है ना, क्योंकि भाभी खुद इतनी मेहनत करती हैं इस तरीके से। और ये वीडियो की क्लिप एक दूसरे के साथ में ऐड थी ना, तो इस वजह से आप ये मत सोचना दो लगाएँ, दो नहीं, अलग अलग है। तो यहाँ मैं डिटेल में दिखा रही थी गोबर की एकदम से सूखी वाली जो खाद होती है उसको और मिट्टी को मिट्टी को भाभी ने कम से कम दस दिन के लिए छत पे ऐसी फैला के सुखा लिया, उसके बाद कट्टों में भरा है। इतनी मेहनत करने के बाद ही देखिए कोई भी चीज़ बोती है तो फल अच्छा आता है। और ये मैं आपको बोल रही थी जो पत्ते हैं सलाद वाले हैं, किस किस ने खाए मुझे बताना, मुझे इनका टेस्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, क्योंकि भाभी ने बोला तुम खा के देखो, क्योंकि आज इन्होंने भाभी ने ना ये यहाँ से उखाड़ भी दिए हैं, इसी वजह से कोई नहीं खा रहा था, ऐसे ही लगे हुए थे। ये देखिए सारे पेड़ ये पत्ते उखाड़ दिए सलाद वाले, मैंने खा के देखा, मुझे इनका बहुत गंदा वाला टेस्ट लगा, एकदम कड़वा कड़वा सा, जो कि नहीं पसंद आया। भाभी हंस रही थी कि तुम अपने साथ ने घर ले जाओ, तुम खा लेना, व्रत है। मैंने कि बिल्कुल भी नहीं खाऊँगी आज मैं <laughs> इनको। तो यहाँ देख लीजिए। और उसके बाद में यहाँ ईशू कर रही है शीशे पे बच्चे क्या हाथ लगाते रहते हैं, ये अच्छे से क्लीन कर रही है। और यहाँ मैं भी दिख रही हूँ, मैं सूट कर रही थी, मैं ईशू से हंस रही थी कि देखो शीशे में मैं भी दिखाई दे रही हूँ। और यहाँ बन गई है भाभी की गुजिया, देखिए गुजिया बना दी भाभी ने। और मैंने रेसिपी शेयर नहीं की है, अपनी वीडियो में शेयर करूँगी जब अपने यहाँ गुजिया बनाऊँगी। लेकिन भाभी की भी गुजिया अच्छी टेस्टी बनी है, आप लोगों को किस किस की बन गई है मुझे ज़रूर बताना। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो अब देखिए रात भाभी की गुजिया बनवा के थोड़ा लेट हो गए थे, साढ़े दस के आसपास बज गया था, जो कि मैं ये नहीं कर पाई थी अपनी वीडियो का एंड। अब नेक्स्ट डे हो गया है, यानी कि आज हो गई पच्चीस तारीख और आज है व्रत, हमारा भी व्रत है, नहाना धोना हो गया, पूजा हो गई है। और ये इसके आगे का वीडियो आप लोगों के पास में कल जाएगा छब्बीस तारीख को।
और पूजा तो ये मेरा ना यहाँ से सिर दर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा, क्योंकि व्रत होता है ना, उसमें थोड़ा लेट सेट भी हो जाओ नहाने धोने में तो पता नहीं क्यों यहाँ यहाँ आँखों में ना इसमें इनमें दर्द सा होने लगता है। चाय पी ली है मैंने और अभी कुछ नहीं खाया, खाली चाय पी है। और कल तो गलती से रह गया था <laughs> क्योंकि लेकिन सबने ना कमेंट करके मुझे बताया था, सबके यहाँ पर ही पच्चीस तारीख की, यानी कि आज की ही शिव ये है, सॉरी शिवरात्रि बोल देती हूँ, आंवला एकादशी। तो आंवला एकादशी का मेरा व्रत है और सब मैंने पूछा था आप सब लोगों से तो सबने ही कमेंट करके बताया था कि दी पच्चीस तारीख की है आंवला एकादशी, तो आज ही मेरा व्रत है। मेरा और गीता का, ईशू का व्रत नहीं है। ईशू ने नहीं रखा है कि मम्मी मैं नहीं रख रही हूँ, शिवरात्रि का रख लिया था, मैं कोई बात नहीं है। तो पूजा वगैरह सब हो गई है और भाभी की भी गुजिया बन गई है। मैंने ज़्यादा डिटेल में नहीं दिखाई क्योंकि मैं अपनी जब गुजिया बनाऊंगी अपने घर तब ही डिटेल में रेसिपी शेयर करूंगी ना। अभी तो मैंने जब चाची के यहाँ बनी थी उनके और जो भाभी की बनी है तब मतलब डिटेल में नहीं, क्योंकि एक तो ये रहता ना भाभी ने भी तैयारी करके रखी थी, हमें और ईशू बाद में ही गए थे, जाके बस बनवा के आ गए थे, लेकिन रात में ही उन्होंने खाने के बाद में ही बनाई थी और हमें हो गया था साढ़े दस पौने ग्यारह बज गए थे भाभी की गुजिया कंप्लीट करने में। तो इस वजह से मैं अपने वीडियो का भी एंड नहीं कर पाई थी, ना आप लोगों से कुछ बातें कर पाई थी। आप सब लोग बताना मुझे कमेंट करके किस किस के यहाँ पे तैयारियां चल रही हैं गुजिया की, पापड़ बनाने की। पापड़ की तो सच बताऊँ आप कल में या परसों में मैं बनाऊंगी, क्योंकि दो दिन ना यहाँ मौसम इतना ख़राब रहा है, बारिश रही है, मौसम बहुत ज़्यादा, और पापड़ आप लोगों को पता ही है धूप रहेगी तो अच्छे से सूखते हैं और उनका जो कलर है एकदम अच्छा आता है। अगर हम धूप में नहीं सुखा पाते हैं तो काले काले से हो जाते हैं, इसलिए मैं शेयर नहीं कर पाई। और इतने टाइम से ये नहीं था कि मौसम ख़राब होगा, जब ये लग रही थी कि अरे अभी तो टाइम है, अरे अभी तो टाइम है, ये गड़बड़ हो गया। और तैयार हो गई हूँ। सबसे पहले अभी तो डॉक्टर के जाना है क्योंकि घर जाना है, उससे पहले जितनी भी तैयारियां हैं वो करनी है। मम्मी की दवा लेने के लिए जाऊंगी और अपनी भी दवा मुझे लेके आनी है। मुझे जाना है अभी संजय नगर, यही गाजियाबादी संजय नगर जाऊंगी, दवा लेके आऊंगी डॉक्टर से। बस रेडी हो गई हूँ, यही वाला सूट डाला हुआ है। तो चलिए फिर आप लोगों से बाद में मिलूंगी, अपने वीडियो का एंड करती हूँ। वीडियो अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और पसंद आए हो तो अपने फ्रेंड ग्रुप में शेयर करना, लाइक करना। जो न्यू है चैनल पर तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए बाय बाय। और किस किस का व्रत है और कौन कौन आज क्या बना रहा है स्पेशल, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए bye bye and take care.